दोस्तों, कल 22 नवंबर है और कल का दिन ssc gd constable 2021 के सिलेक्टेड कैंडिडेट्स के लिए बहुत बड़ा दिन है। कल तीन बड़े इवेंट्स होने वाले हैं। कल रोजगार मेले का आयोजन किया जाएगा। कल आपके ज्वाइनिंग लेटर्स जो हैं वो आपके ईमेल आईडी पर भेजे जाएंगे और प्रधानमंत्री जी खुद आपके रोजगार मेले में आप सभी जितने भी कैंडिडेट्स हैं जिनको joining letter मिलना है उनको संबोधित करेंगे। सो ये तीन बड़े इवेंट्स कल 22 नवंबर को होंगे। सो कल 22 नवंबर को लेकर तीन बड़ी अपडेट्स यहां पर है। अब वो अपडेट्स क्या हैं जानने के लिए चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली जो अपडेट है वो उन बच्चों के लिए है जिनके पास फोन आया था कि आपको आना है, आपको joining letter बाय हैंड दिया जाएगा। सो ऐसे में जिन भी बच्चों के पास फोन आया था और उन्होंने हाँ भरी है कि जी हाँ हम पहुंच जाएंगे, आप हमारा joining letter तैयार रखना, हम बाय हैंड अपने joining letter को लेने आएंगे। सो उन बच्चों को टाइम से जहां पर उनको बुलाया था वहां पर पहुंच जाना है। आपको बिल्कुल सही टाइम पर जो आपको टाइम दिया गया है उस टाइम पर आपके joining letter जो है वो दे दिए जाएंगे। अब कुछ ऐसे बच्चे भी थे जिन्होंने मना किया कि जी हम लेने नहीं आएंगे, हमारे पास अब टाइम नहीं है, ठीक है। सो, उन बच्चों का अब क्या होगा, उन बच्चों के पास लिंक भेजे जा रहे हैं कि भाई आपके पास वर्चुअल लिंक भेजे जा रहे हैं कि आपको क्या करना है, आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और आप डायरेक्ट घर बैठे कंप्यूटर स्क्रीन के जरिए प्रधानमंत्री जी के संबोधन के साथ आप जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो ये पहली अपडेट थी। जिन बच्चों को जाना है उनको टाइम से पहुंचना है, उनको अपना लेकर आना है। जिन बच्चों ने मना किया था उनको पास लिंक आएगा एसएमएस के थ्रू या ईमेल आईडी के ऊपर, वहां पर जाकर वो डायरेक्ट उस उसका हिस्सा बन सकते हैं, उसका पार्ट बन सकते हैं अपने घर बैठकर, ठीक है। अब दूसरा जो अपडेट है वो उन लोगों के लिए है जिन्होंने हाँ भी भरी कि भाई मेरे पास जो है joining letter लेने के लिए मुझे आप, मैं आ जाऊंगा, लेकिन वो जा नहीं पा रहे। दूसरा, जिनके ईमेल पर भेजे जाएंगे लेकिन उनके पास उनका ईमेल एड्रेस नहीं है, ऐसे में क्या होगा? तो देखिए, जिन्होंने भी हाँ भरी थी कि मैं जाऊंगा और अगर वो नहीं जा पा रहे हैं या फिर ईमेल आईडी आपके पास नहीं है, पासवर्ड गुम हो गया है, सो दोनों ही केस में आपको घबराने की जरूरत नहीं है। दोनों ही केस में आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है। दोनों ही केस के अंदर आपके घर पे जो आपका पोस्टल एड्रेस है उसके ऊपर जो आपका, जो आपने दिया था मेडिकल के टाइम में, उसके ऊपर आपका joining letter भेज दिया जाएगा, ठीक है। सो अगर आप नहीं भी जा पाते हैं तो भी टेंशन की बात नहीं है, joining letter घर आ जाएगा। ईमेल एड्रेस नहीं है, आपका पासवर्ड गुम हो गया है, यूजर नेम भूल गए हो, मोबाइल नंबर गुम हो गया है, कोई टेंशन नहीं है। आपके घर पर, आपके एड्रेस पर, आपके लिफाफे में डाकिया आपको आकर आपका joining letter दे जाएगा, ठीक है। दोनों चीजें क्लियर हो गई। बात करते हैं तीसरी अपडेट के ऊपर कि भाई जो तीसरी अपडेट है वो क्या है। तो तीसरी अपडेट उन सभी कैंडिडेट्स के लिए है जिनके पास ना तो कॉल आया और ना ही उनके पास मैसेज आया। अब ऐसे में वो लोग क्या कर सकते हैं, क्या वो भी प्रधानमंत्री जी के लाइव भाषण को सुन सकते हैं, क्या भी वो उनके लाइव संबोधन का हिस्सा बन सकते हैं या नहीं बन सकते हैं। तो यहाँ पर आप सभी लोगों के लिए खुशखबरी है, जिनके पास मैसेज नहीं आया या आया है, आप सभी लोग प्रधानमंत्री जी के लाइव संबोधन का हिस्सा बन सकते हैं। अब सवाल उठता है कि कैसे बन सकते हैं। सो आपको मैं स्टेप वाइज सारी चीजें बता रहा हूं कि आप संबोधन का हिस्सा कैसे बन सकते हैं, ठीक है। जैसे जैसे मैं स्टेप्स बता रहा हूं वैसे वैसे आप अपने मोबाइल में, अपने कंप्यूटर में, अपनी टैबलेट में, अपने लैपटॉप में आप करते जाना और आप प्रधानमंत्री जी के जो संबोधन किया जाएगा वहां पर आप उसके लाइव जो है उसके आप क्या बन जाएंगे, भागीदार बन जाएंगे, ठीक है। सो अब देखते हैं कि आपको करना क्या है, कैसे आप प्रधानमंत्री जी के लाइव संबोधन का हिस्सा बन सकते हैं, लाइव आपको जो दिए जाएंगे उनका हिस्सा बन सकते हैं, ठीक है। सो आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन ओपन कर लेनी है, ठीक है, जैसे कि मैंने कर रखी है। यहां पर आपके पास क्रोम ब्राउजर होगा, आपको क्रोम ब्राउजर के ऊपर जाना है। मैं क्रोम ब्राउजर पर गया, ठीक है, मैंने वहां पर ऑलरेडी डाला हुआ है। यहां पर आप आगे देख सकते हैं, यहां पर लिखा हुआ है पीएम इंडिया। गूगल पे जाना है और गूगल के ऊपर आपको डालना है पीएम इंडिया वेबकास्ट। क्या डालना है, जो मैंने डाल रखा है आपको वही डालना है, P M I N D I A W E B C A S T, PM India webcast, और आपको सर्च वाला बटन दबा देना है। जब आप सर्च का बटन दबाएंगे तो सबसे पहले आपके पास वेबसाइट खुलेगी P M India webcast dot N I C dot in, ठीक है। पीएम किसान, यहां पर आप देख रहे हो रोजगार मेला। अब इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसे वेबसाइट खुल जाएगी। यहां पर ये आपके सामने आ रहा है, इसको आप ऊपर क्रॉस के निशान से बंद कर देना, ठीक है। अब आप साइड में देखेंगे, देखिए PM India webcast dot N I C dot in, रोजगार मेला 22 नवंबर 2022 10:30 ए एम, मतलब साढ़े दस बजे स्टार्ट होगा। यहां पर साइड में वीडियो दी हुई है। अब यहां पर आप क्लिक करोगे, जहां पर मोदी जी खड़े हैं इन पर क्लिक किया आपने, ये देखिए यहां पर लिख रखा है live stream will start on schedule time. तो शेड्यूल टाइम का मतलब 22 नवंबर को 10:30 बजे, कितने पे, 10:30 बजे आपकी जो लाइव स्ट्रीम है ये क्या होगी, जारी होगी। इससे पहले आप इसको नहीं चला सकते, ठीक है। सो जितने भी बच्चे हैं वो या तो गूगल में डाल दे PM India webcast dot N I C dot in, या वो डाल दे पीएम इंडिया वेबकास्ट, और उसके बाद साइट खुलेगी। उसके बाद आप उस पर क्लिक करके यहां पर पहुंच जाएंगे और सभी इस चीज को लाइव देख सकते हैं। अगर आप इस वेबसाइट पर नीचे चलेंगे, ठीक है, तो यहां पर जो रिसेंटली वेबकास्ट हुए हैं उन्हें भी आप देख सकते हो। देखो मन की बात, सतर्कता जागरूकता सप्ताह, इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हो रोजगार मेला, देखो 22 अक्टूबर को हुआ था, आप इस पर क्लिक करोगे यहां पर ये आपका खुल के आ गया। अब आप इसको प्ले कर सकते हो, ये देखिए यहां पर आपने प्ले किया, अब ये देखो यहां पर आपको सारा दिखेगा, जितने भी लोग रोजगार मेले से जुड़ रहे हैं, ठीक है, जितने भी लोग रोजगार मेले से जुड़ रहे हैं भाई, ठीक है, वो देखो इस तरीके से आप जुड़ सकते हो। ये देखो न्यू दिल्ली प्राइम मिनिस्टर, यहां पर आप देख रहे हो सारे लोग, ये देखो बच्चे जुड़े हुए हैं सारे, सेम ऐसे ही आप उनके साथ वहां पर जुड़ सकते हैं। ऐसे ही वहां पर सारी स्क्रीन आएगी, जो बच्चे जाएंगे उनका भी आएगा, यहां पर इस तरीके से आपको दिखाया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर प्रधानमंत्री जी आपको संबोधित करेंगे और आप भी वहां पर बैठकर उसको देख सकते हैं, ठीक है भाई। इतनी चीजें समझ में आ गई आपको, ठीक है। चलिए इसके बाद अब आपको करना क्या है, आप जब इसको देख लेंगे उसके बाद आप अपना बंद यहां पर कर सकते हैं, ठीक है। सो ये पूरा प्रोसेस है कि आप इससे कैसे जुड़ सकते हैं, कैसे आप भी उसको देख सकते हैं, कैसे आप भी संबोधन सुन सकते हैं। और जैसे ही संबोधन शुरू खत्म होगा आप सभी के जो, अ, joining letters हैं वो आपके ईमेल एड्रेस पर सेंड कर दिए जाएंगे, ठीक है ना। सो यही बस आपके लिए तीन बड़ी अपडेट्स थी। होप सो आपके इनसे रिलेटेड सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, नमस्कार। और कल के लिए, कल आने वाले दिन के लिए, कल के खास दिन के लिए आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। ऐसे ही आप जिंदगी में तरक्की करते रहें, उन्नति करते रहें, ऐसी शुभकामनाएं हम आप सभी लोगों के लिए करते हैं। नमस्कार।